जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 27 अप्रैल और 28 अप्रैल के सिंह राशिफल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए ये दोनों दिन कैसे रहेंगे और इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों का क्या परिवर्तन होगा, क्या स्थितियां बनेंगी, किस तरह से आपकी दिनचर्या को वो प्रभावित करेंगी, सभी चीज़ों के बारे में हम यहाँ विस्तार से जानेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए जानते हैं इन दो दिनों में क्या तिथि, नक्षत्र और योग होंगे। पहले हम पंचांग के बारे में जान लेते हैं। तो 27 अप्रैल की बात करते हैं। शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि तिथि है, संकटी चतुर्थी जिसे कहा जाता है। इस दिन मृगशिरा नक्षत्र रहने वाला है जो दोपहर तक रहेगा, उसके बाद आद्रा नक्षत्र लग जाएगा। इस दिन अतिगण नाम का योग बन रहा है और देखिए ये सोमवार का दिन है, भगवान शिव का ये दिन है। सूर्य मेष राशि में है और भरणी नक्षत्र में प्रवेश करेंगे। चंद्रमा दोपहर ग्यारह बजकर छियालीस मिनट तक वृषभ राशि में रहेंगे, उसके बाद मिथुन राशि में चले जाएंगे। और देखिए इस दिन बहुत ही शुभ तीन योग भी बन रहे हैं। इस दिन सुबह पाँच बजकर चवालीस मिनट से और अगले दिन तक, अगले दिन की सुबह तक सर्वार्थ सिद्धि योग बन रहा है, जो सभी मनोरथों को पूर्ण करने वाला होता है। इसके अलावा पाँच बजकर चवालीस मिनट से सुबह के और अगले दिन सुबह तक अमृत सिद्धि योग भी बन रहा है, जो बहुत ही पावन योग माना जाता है। इसके अलावा जो इस दिन दोपहर बारह बजकर पच्चीस मिनट से अगले दिन सुबह तक रवि योग भी बन रहा है। यानी तीन तीन शुभ योग इस दिन में निर्मित हो रहे हैं, जो इस दिन के लिए काफी लाभदायक साबित होंगे। इनका प्रभाव भी आपके जीवन पर देखने को मिलेगा। 28 अप्रैल की बात करते हैं। शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि है, आर्द्रा नक्षत्र है, सुकर्मा नाम का योग बन रहा है। ये मंगलवार का भगवान हनुमान जी का ये दिन है। सूर्य मेष राशि भरणी नक्षत्र में और चंद्रमा मिथुन राशि में विराजमान है। इस दिन भी दोस्तों सुबह तक रवि योग रहने वाला है। तो ये थी ग्रह नक्षत्रों की स्थिति और इसी के आधार पर हम जानेंगे कि जो चंद्रमा की स्थिति है वो आपके लिए कैसी रहेगी। तो एक तो दोस्तों आपकी जो राशि का स्वामी है वो मेष राशि अपनी उच्च राशि में चल रहे हैं और साथ ही अभी 25 अप्रैल को बुध भी अपनी राशि परिवर्तित करके सूर्य के साथ युति कर बैठे हैं और सूर्य के साथ युति करने से बुधादित्य योग निर्मित हो गया है। यानी आपकी राशि के स्वामी का उच्च का होना और वहाँ बुधादित्य नामक राजयोग का बनना भी आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। तो सिंह राशि के लोगों के लिए देखिए, एक तो चंद्रमा की जो स्थिति है वो लाभ भाव में है, ग्यारहवें भाव में, जिसको लाभ भाव कहा जाता है। लाभ भाव क्या होता है? धन भाव इस ये होता है।
तो एक तो चंद्रमा की स्थिति बहुत अच्छी है आपके लिए मिथुन राशि में। इसके साथ ही देखिए जो हमारे सुखों के स्वामी हैं, शुक्र, शुक्रदेव जो हैं, वो भी अपनी उच्च राशिगत होकर बैठे हुए हैं, वृषभ राशि में होकर बैठे हुए हैं। और जो मंगल हैं वो भी अपनी उच्च राशि में होकर बैठे हुए हैं, यानी मकर राशि में उच्च के होकर बैठे हैं। तो ग्रह नक्षत्रों की जो स्थिति है वो तो काफ़ी अनुकूल देखिए बनती हुई दिखाई दे रही है, जिसका प्रभाव इन दो दिनों में हमारे जीवन पर देखने को मिलेगा, क्योंकि चंद्रमा की स्थिति अच्छी है, बाकी ग्रहों की स्थितियां भी अच्छी हैं। तो ये दो दिन आपके लिए काफ़ी अच्छे रहने वाले हैं। आप अपने काम पर पूरा फोकस रखेंगे, अपने काम पर आप पूरा पूरा ध्यान लगाएंगे, जिससे आपको कुछ ऐसे नतीजे भी देखने को मिलेंगे जो काफ़ी अच्छे होंगे, जिन्हें देखकर आपको खुशी होगी। इस समय आप अपने जो साथ काम करने वाले आपके सहयोगी हैं उनसे बातचीत करेंगे, उनसे बातचीत करके अपने मन की व्याकुलता, अपने मन की व्याकुलता को बताकर मन को हल्का करने की कोशिश भी करेंगे। इस समय कुछ नई बातें आपके सामने आ सकती हैं, कुछ नई बातें आपको पता चल सकती हैं जो आपको खुशी भी देंगी। आपके मान सम्मान में बढ़ोतरी का बड़ा अच्छा योग इन दो दिनों में बना हुआ है। और लोग देखिए इन दिनों में आपकी जो वाणी होगी वो काफ़ी अट्रैक्टिव होगी और आपकी तारीफ लोग करेंगे। कुछ ऐसी चीज़ों में आपकी लोग तारीफ करने वाले हैं जिससे आपका मान सम्मान बढ़ेगा। दाम्पत्य जीवन भी खुशनुमा रहने के आसार बने हुए हैं, खुशनुमा दाम्पत्य जीवन रहेगा। पारिवारिक माहौल प्रेम से भरा रहेगा। एक दूसरे पर आप ध्यान देते हुए दिखाई देंगे और आपके पिता कोई नई चीज़ खरीद कर आपको इस समय दे सकते हैं, कुछ नई ऐसी खरीदारी आपके लिए कर सकते हैं। प्रेम जीवन जीने वाले लोगों के लिए ये समय काफ़ी अनुकूल रहने का योग बना हुआ है। देखिए सिंह राशि जो है अग्नि तत्व प्रधान राशि है और ऐसे में लाभ भाव में आपके चंद्रमा होने और उच्च राशि के आपके राशि के स्वामी होना धन लाभ की तरफ संकेत कर रहे हैं। आपको इस समय धन की प्राप्ति हो सकती है। हो सकता है किसी ना किसी स्रोत से, कहीं ना कहीं से पैसे की आपके पास आवक आए और इस समय आप अपने जो आपके पास पैसा आता है उसको आप संचित करके रखें तो आपके लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि ये जो आपका पैसा होगा इसको संचित करने से आपको उसका बेनिफिट आपको आगे चलकर दिखाई देगा। बेवजह का खर्चा बिल्कुल ना सोचें। माता पिता की सलाह मशवरा किसी काम को करने में लेना चाहते हैं तो ज़रूर लें। जीवन साथी की सलाह मशवरा भी आप ज़रूर लें। ये समय आपके लिए काफ़ी ऊर्जावान आपको देने वाला रहेगा, काफ़ी ऊर्जावान रहेंगे, क्योंकि देखिए इस दिन जो है बहुत अच्छे योग भी बन रहे हैं और जब ऐसे योग होते हैं तो वो आपको एक तो एनर्जी देते हैं, आपके जो चारों तरफ का वातावरण हो, होता है उसको सकारात्मक रखते हैं, जिससे आप अपने आसपास के लोगों से, अपने सहयोगियों से, अपने साथियों से, परिवार के लोगों से, सबके साथ बड़े अच्छे से पेश भी आते हैं और अपने क्षेत्रों में आपको कई तरह के सुखद परिणाम भी यहाँ देखने को मिलते हैं।
तो ये जो दो दिन है ये काफ़ी अच्छे आपके लिए रहने वाले हैं। देखिए, लॉकडाउन की जो स्थिति चल रही है उसका प्रतिकूल प्रभाव आपके जीवन पर पड़ेगा। प्रेम संबंध में कुछ ठहराव की स्थितियां बनने वाली हैं। प्रेम संबंध की अगर देखें, आपके साथी ने अगर आपसे कुछ वादे किए हैं और वो पूर्ण होने में सक्षम नहीं है तो उसका असर आपकी लव लाइफ पर दिखाई देगा। आप एक दूसरे को भले बात ही समझेंगे और आप देखेंगे कि आपके जीवन में सुकून वापस लौट कर आया है, आपके जीवन में खुशियों की वापसी हुई है। तो इस खुशियों की वापसी का आपको लाभ उठाना चाहिए, इसको एंजॉय आपको करना चाहिए। आपको इन दोनों ही दिनों में अपने लिए सामान्य से बेहतर फल आपको देखने को मिलेंगे अपने जीवन में, अपने कार्यक्षेत्र में। आपके लिए बेहद उत्तम ये दो दिन साबित होने वाले हैं। कुछ नया आपको सुनने को मिलेगा जिसे सुनकर आपको काफ़ी खुशी भी होगी। स्थितियां मजबूत होती हुई दिखाई देंगी। शत्रु अगर आप हैं तो आप अपने शत्रुओं पर इस समय हावी हो सकते हैं, विजय प्राप्त करने में सफल हो सकते हैं। साथ ही इस समय आपको कुछ किसी नई चीज़ के अवसर आपको मिल सकता है, कुछ नया अवसर आपको करने के लिए मिल सकता है जिसका आप लाभ भी उठाएंगे। तो विद्यार्थियों की अगर हम देखें तो विद्यार्थियों के लिए इस समय काफ़ी अच्छा है और इस समय आप अपने काम के प्रति काफ़ी समर्पित होंगे। देखिए, ऐसा भी हो सकता है कि आप अपने काम को लेकर काफ़ी भावुक भी हों, तो ऐसी स्थितियां भी आपके लिए बनती हुई दिखाई दे रही हैं। लेकिन विद्यार्थियों को अपने स्वास्थ्य का थोड़ा सा ध्यान यहाँ ज़रूर रखना होगा। इस समय अवधि में जो प्रेम संबंध में है उनकी अगर बात करें तो अपने साथी को लेकर, किसी साथी की किसी बात को लेकर काफ़ी भावुक हो सकते हैं। शादीशुदा लोगों के लिए बहुत अच्छा ये समय है और दाम्पत्य जीवन आपका बड़ा ही शानदार रहने वाला है। इस समय आप कुछ ऐसे कामों से सफलता प्राप्त कर सकते हैं जो राजनीति से जुड़े हुए लोग हैं, किसी संस्था से जुड़े हुए लोग हैं, उनके लिए ये समय काफ़ी उम्मीदों भरा समय होगा और मान सम्मान में वृद्धि करने वाला समय होगा, जिसका लाभ आपको ज़रूर उठाना चाहिए। इस समय आपकी उम्र के लोगों के द्वारा आपकी प्रशंसा होगी जो आपको खुशी देगा, क्योंकि इस समय देखिए आप एक ऐसे व्यक्ति के रूप में निखर कर सामने आएंगे जो आसपास के लोगों का साथ पाकर दूसरों की मदद करने की कोशिश कर रहा है और आपके व्यक्तित्व से कई लोग प्रभावित भी होंगे जो आपको पता नहीं होगा। इसीलिए ये आपके हाथ में है कि आप अपनी छवि को किस तरह से इन दिनों में बरकरार रख सकते हैं, किस तरह से अपनी छवि को आप बना सकते हैं। आपको एहसास होगा आप जो मेहनत कर रहे हैं या जो लॉकडाउन की स्थिति है उसमें भी आपने कुछ ऐसा कर दिखाया है जिससे आपका नाम होगा। सफलता पाने के लिए आप जो पूरा ध्यान केंद्रित कर रहे हैं उससे मन की शांति भी मिलेगी, आपके किए गए प्रयासों का फल भी आपको मिलेगा। इस समय लगातार काम करने से, घर में साथ देने से, घर की कार्यों की पूर्ति करने से आपको इज्जत प्राप्त होगी, मान सम्मान की प्राप्ति आपको निश्चित रूप से होती हुई दिखाई देगी।
तो ये देखिए समय काफ़ी अनुकूल आपके लिए रहेगा। और अगर किसी चीज़ पर आपका ध्यान है, आप के पास पैसा है और आप सोच रहे हैं किस ज़मीन जायदाद पर लगाने की सोच रहे हैं, कहीं निवेश करने की सोच रहे हैं, तो देखिए आने वाले समय में आपको इसका लाभ ज़रूर देखने को मिलेगा। आप अपनी योजनाओं को बनाकर तैयार रखें और जैसे ही लॉकडाउन की स्थितियां खुलती हैं आप अपनी योजनाओं को अमल में लाएंगे। निश्चित रूप से आप अच्छा निवेश भी कर पाएंगे और उससे आपका लिए जो स्थितियां हैं वो भी अच्छी निर्मित होगी। तो अभी आप इन पर सिर्फ शोध करें और इससे संबंधित जो दस्तावेज हैं उनको तैयार रखें, उन कामों पर आपको ध्यान देना होगा। तो देखिए ये जो समय है ये दोनों ही दिन हम आपके लिए अनुकूल कह सकते हैं, क्योंकि जब ऐसे अच्छे योग बनते हैं तो उनका फ़ायदा मिलता है, उनका फ़ायदा आपके जीवन में आपको सुखी बनाने के लिए मिलता है। लॉकडाउन की स्थितियां तभी चल रही हैं और ऐसी दिनों में आपको देखिए घर में रहना है और घर में रहकर अपना और अपनों का सबका ख्याल रखना है, सभी नियमों का पालन करना है। तो दोस्तों अगली वीडियो में मिलेंगे अगले राशिफल के साथ। तब तक हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।